Hello friends, welcome to our YouTube channel. आज है सिक्सटीन्थ ऑफ November. आज की currentaffairs लेकर मैं आपके सामने आई हूँ। दिन भर के अंदर जो भी देश विदेश की खबरें हैं वो सभी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो बिना टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं हमारी आज की क्लास। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है कि ब्राज़ीलियाई एफ वन ग्रांड प्रिक्स, जो ब्राज़ीलियाई एफ वन ग्रांड प्रिक्स है वो किसने जीता? तो वो जीता है आपके जॉर्ज रसेल ने। किसने जीता है? जॉर्ज रसेल ने। ये कौन है भाई? ये मर्सिडीज, जो मर्सिडीज कंपनी है आपकी, उसके ये ड्राइवर हैं। ठीक है, एग्जाम में ये भी पूछ सकते हैं कि भी जैसे अब जॉर्ज रसेल ने ब्राज़ीलियाई एफ वन ग्रांड प्रिक्स जीता है तो ये कौन सी कंपनी के ड्राइवर हैं? तो ये है मर्सिडीज के। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, झारखंड स्थापना दिवस। झारखंड स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? 15 नवंबर। आप सभी को पता है, अब अभी हमने थोड़े दिन पहले यूके वाला किया था उत्तराखंड का 9 नवंबर को, तो उसी दिन मैंने आपको बताया था कि 2000 के अंदर, सन 2000 में 3 बने थे आपके, है ना, बताए थे ना। तो वही है, झारखंड कब बना था? 15 नवंबर 2000 को। उसके बाद देखो, अगर हम जा और किससे अलग होके बना था ये? ये बना था आपका बिहार से अलग होके। यूके किससे अलग होके बना था? यूपी से। और झारखंड बना है आपका बिहार से अलग होके। तो उसके बाद झारखंड के बारे में देखो, झारखंड की जो कैपिटल है वो आपकी क्या है? रांची है। क्या है? रांची है। झारखंड के जो मुख्यमंत्री है वो कौन है आपके? हेमंत सोरेन। हेमंत सोरेन। और जो झारखंड के प्राइम प्रेसिडेंट है वो कौन है आपके? वो है रमेश बैस। तो ये तीनों चीज़ें आप लोगों को ध्यान में रखनी है, झारखंड की राजधानी, झारखंड के मुख्यमंत्री और झारखंड, झारखंड के प्रेसिडेंट। उसके बाद देखिए, अभी हाल ही में एक क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ ने झारखंड को अवार्ड दिया था। डब्ल्यू एच ओ ने झारखंड को अवार्ड दिया था, क्यों दिया था? तंबाकू नियंत्रण के ऊपर। तंबाकू नियंत्रण के लिए, यानी यहाँ पर क्या है, 100% तंबाकू बंद है आपका, तो डब्ल्यू एच ओ ने इसको अवार्ड भी दिया था। तो ये बात आप ध्यान रखोगे। एक और है जो गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना है, वो भी झारखंड ने ही शुरू की थी। तो यहाँ से आपका इतने क्वेश्चन बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंडिया का first multi modal logistic park ये कहाँ पे बनाया जाएगा भाई? ये बनाया जाएगा चेन्नई में। वन लाइनर क्वेश्चन है, इंडिया का first multi modal logistic park बनाया जाएगा चेन्नई में। और ये कौन सी इंडस्ट्री बनाएगी? रिलायंस। कौन बनाएगा? रिलायंस बनाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन, स्लोवानिया की फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट। ये क्वेश्चन बिल्कुल मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाएगा क्योंकि यहाँ की पहली फीमेल प्रेसिडेंट बनी है।
तो स्लोवानिया की फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट कौन बनी है? नताशा पर्क मशहूर। कौन बनी है? नताशा पर्क मशहूर। तो ये बात आप सभी को ध्यान रखनी है, स्लोवानिया नताशा, ऐसे याद रख लेना कि नताशा स्लो, स्लो कौन चलती है, आपका कोई भी फ्रेंड, आपकी कोई भी फ्रेंड है नताशा, तो बिल्कुल स्लो चलती है। स्लोवेनिया की कौन बन गई? नताशा बन गई भाई। स्लोवेनिया की कैपिटल, करेंसी और प्राइम मिनिस्टर, ये आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे। इसके बाद देखो अभी हाल फिलहाल में कई देशों के जो प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट है वो नए बने हैं, तो वो हम साथ के साथ डिस्कस करेंगे। इजराइल का नया प्राइम मिनिस्टर कौन बना है? बेंजामिन नेतन्याहू। कौन बना है? Benjamin Netanyahu. Israel, Benjamin, is Benz same आ रहा है ना, इजराइल बेंजामिन। उसके बाद है ब्राजील का प्रेसिडेंट कौन बना है भाई? लुइस इनासियो। कौन बना है? लुइस इनासियो। यूके के प्राइम मिनिस्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये भारतीय मूल के हैं भाई, तो यूके के प्राइम मिनिस्टर कौन बने हैं? ऋषि सुनक। ऋषि सुनक, ये तो बिल्कुल चर्चा में आप सभी को पता भी होगा इनके बारे में। उसके बाद है स्वीडन के प्राइम मिनिस्टर बने हैं उल्फ क्रिस्टन। कौन बने हैं? उल्फ क्रिस्टसन। इराक के प्रेसिडेंट बने हैं आपके अब्दुल लतीफ़ राशिद। अब्दुल लतीफ़ राशिद, तो ये बने हैं आपके इराक के। तो ये सारी चीज़ें आप साथ ही साथ, पता है ये चीज़ें हमें याद करने की नहीं होती, लेकिन हम इनको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ेंगे ये उतना ही हमारे दिमाग में फिट होती जाएंगी, क्योंकि एग्जाम के अंदर ऑप्शन हमें देखने को मिलेंगे, ऑप्शन में से पहचानना ही तो है, तो आप इजीली ये कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्तरवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन ये कहाँ पे हुआ था? कल आप सभी ने मोदी जी का भाषण भी सुना होगा। तो सत्तरवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन हुआ था इंडोनेशिया बाली के अंदर। कहाँ पे हुआ था? इंडोनेशिया बाली के अंदर। इंडोनेशिया की कैपिटल जकार्ता, ठीक है, इंडोनेशिया की कैपिटल क्या है? जकार्ता है। उसके बाद इंडोनेशिया, इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट का क्या नाम है? जोको विडोडो। क्या नाम है? जोको विडोडो। जोको विडोडो, ये है आपके इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, बांग्ला महोत्सव क्या है? बांग्ला महोत्सव, तो ये किस स्टेट के द्वारा मनाया गया है भाई? ये है आपका मेघालय। बांग्ला महोत्सव मेघालय। मेघालय के अंदर जो गारो जनजाति है ना, गारो, उसके द्वारा यह मनाया गया है, ठीक है। अभी मेघालय की बात आई है तो मेघालय की कैपिटल क्या है आपकी? शिलांग। शिलोंग के बाद मेघालय के मुख्यमंत्री कौन है? कोनराड संगमा। कोनराड संगमा। और मेघालय के प्रेसिडेंट कौन है आपके? सॉरी प्रेसिडेंट गवर्नर कौन है आपके? B D Mishra.
किसी भी स्टेट का नाम आए, किसी भी कंट्री का नाम आए, तो साथ ही साथ उनके prime minister, president, chief minister और गवर्नर आप साथ के साथ याद करते चला करिए, और उनकी कैपिटल। तो इससे क्या होगा, स्टैटिक जीके का ये वाला पार्ट आपका कवर होता चलेगा, क्योंकि कोई ना कोई देश, कोई ना कोई स्टेट करंट में जरूर आता है। उसके बाद देखिए वन लीनियर क्वेश्चन है, ये बांग्ला महोत्सव था, ये मैं आपको बताना भूल गई। जो बांग्ला महोत्सव है ना, ये सूर्य देवता को प्रसन्न करने के लिए मनाया गया भाई, सूर्य, ठीक है, गारो जनजाति ने मनाया है सूर्य देवता को प्रसन्न करने के लिए। सत्यजीत रे लाइफ टाइम अवार्ड मिला है कार्लोस सोरा को। सत्यजीत रे लाइफ टाइम अवार्ड किसको मिला है? कार्लोस सोरा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है under 19 male T twenty world cup, under 19 male T twenty world cup 2023 में कहाँ आयोजित किया जाएगा भाई? श्रीलंका के अंदर। कहाँ? श्रीलंका के अंदर। अब श्रीलंका की बात आई है तो श्रीलंका के बारे में मैंने आपको बताया था, श्रीलंका की राजधानी क्या है? श्री श्री जयवर्धने पुरे कोट्टे, है ना। श्रीलंका की राजधानी कौन सी है? श्री जयवर्धने पुरे कोट्टे या फिर आपकी कोलंबो। उसके बाद श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर बताए थे मैंने आपको, दिनेश गुडविल, सॉरी गुणवर्धने, दिनेश गुणवर्धने। और यहाँ के प्रेसिडेंट बताए थे रनिल विक्रम सिंघे, रनिल विक्रम सिंघे। तो ये बात आप लोग ध्यान रखोगे। राजधानी है श्री जयवर्धनेपुरे कोट्टे, प्राइम मिनिस्टर है आपके दिनेश गुणवर्धने और प्रेसिडेंट है आपके रनिल विक्रम सिंघे। अभी ये क्वेश्चन है भैया आपका under 19 female T twenty world cup. एक तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये अभी का पहला वर्ल्ड कप होगा लड़कियों का, ठीक है, फीमेल का ये पहला वर्ल्ड कप होगा 2023 के अंदर। उससे पहले कभी T twenty world cup under 19 का नहीं हुआ है। तो ये कहाँ होगा आप सर्च करोगे और मुझे बताओगे। मैं आपको सर्च करने के लिए क्यों बोल रही हूँ? क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं चाहती हूँ कि इसे आप सर्च करो ताकि आपको ये क्वेश्चन याद रहे। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव कहाँ पे आयोजित किया जाएगा? कुरुक्षेत्र के अंदर। तो हरियाणा वालों को तो ये बात पता है कि अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव कहाँ पे आयोजित किया जाता है हर साल, कुरुक्षेत्र के अंदर। उसके बाद देखो दो फैक्ट मैं आपको बताती हूँ। इसकी शुरुआत तो हुई थी भाई 1989 में, तब तो इसको बोला जाता था गीता महोत्सव। क्या बोला जाता था? गीता महोत्सव। लेकिन फिर क्या हुआ, 2016 के अंदर इसका नाम चेंज कर दिया अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव।
फिर ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाने लगा, ठीक है। उन्नीस सौ नवासी के अंदर शुरुआत हुई थी। अभी देखो ये दिसंबर में मनाया जाएगा, तो अभी आने वाले एसएससी के जैसे सीजीएल का ही एग्जाम, तो क्या पता वहां पे पूछ ले कि गीता महोत्सव की शुरुआत कब हुई थी या फिर इसका नाम अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव कब हुआ और इसका उद्घाटन करने कौन आ रही है, आपकी प्रेसिडेंट, आपकी प्रेसिडेंट आ रही है। कर लोगे ये वाला क्वेश्चन? तो इसके बारे में तो आप सभी को पता है, जो कुरुक्षेत्र का युद्ध हुआ था महाभारत वाला, उसी का वर्णन इसके अंदर किया जाता है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसको मनाया जाता है। बहुत सारे देशों के जो लोग होते हैं वो इसको दूर दूर से देखने आते हैं। तो ये थे आपके आज के करंट अफेयर के क्वेश्चन। आई होप आप सभी ने बहुत कुछ नया सीखा होगा और ये आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हो। तो यहाँ तक वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर करें। Thank you, have a nice day.